तो यहां पर स्मूध बगलेस रोम फॉर एड्मी नोट सेवन बहुत साह लोग रिक्वेस्ट कर रहे थे मुझे यार माइंड में एक ही आती है क्योंकि वह है पिक्सल एक्सपिरियंस और वह बहुत जादा पॉपुलर है लेकिन यहां पर एक और रोम है जिसका नाम है CR-Droid रोम और यह भी Android 10 के उपर बेस्ट है आई थिंक यार दोनों के डेवलपर भी सेम है फिलहाल के लिए बस एक डिफरेंस है कि उसमें ओटी अपडेट भी मिलता है लेकिन CR-Droid में एक और डिफरेंस है कि इसमें आपको थोड़ी कस्टमाइजेशन भी देखने को मल जाते हैं जो कि यह काफी सोने पर स्वागा टाइप है यहां पर आपको देखने को मलता है तो यहां पर आपको देखने को मलता है अंड्रोइट 10 बेस या ड्रोइड रोम रेड्मी नोट 7 के लिए जो की लेटेस्ट अपडेट पर भी देखने को आपको मिल रहे है नावंबर फाइवा स्कुरेटी पैच आपको यहां पर देखने को मलता है और इसके अंदर करनल भी काफी अच्छी है जिसका बैटरी बैकप आपको आट के गंटे के आसपास देखने को मिल जाएगा साथ से आट गंटा इसली यहां पर इसका स्क्रीन डाउन टाइम के साथ आपको देखने को मलता है इवन PUBG Performance HD में आपको देखने को मल जाती है नो डाउट काफी स्मूद रोम आपको देखने को मलती है और बग्स वगेरा भी नहीं देखने को मलते हैं यहां पर अगर आपको कुछ फीचर्स दिखा दूँ तो डिस्पले के अंदर आपको सारे स्टॉक Android वाले फीचर्स देखने को मल जाएंगे इवन स्टाइल में आपको यहां पर देख सकते हूँ तो यहां पर क्लॉक वगेरा भी आपको देखने को मल जाती है जो कि आप क्लॉक स्क्रीन में चेंज कर सकते हो साइज साथ यहां पर वॉल पेपर में थोड़ी सी कमी आपके करी गई है लेकिन आप वॉल पेपर अलग से इंस्टॉल कर सकते हो यहां पर डाग थीम का भी ऑप्शन मिलता है जो कि यह काफी अच्छा है आप यहां पर ऑप्शन रहता है साइसाइ स्टाइल वगएरा रोटेशन सेटिंग और फॉन सेटिंग स्क्रीन सेवर यह भी आप लगा सकते हो लॉग स्क्रीन डिस्प्लेए में भी आप आलवेज ऑन डिस्प्लेए यहां पर एक तरीके से अन कर सकते हो जो कि आपका बैटरी कंजप्शन जरूर से इंक्रीस करेगा तो मैं तो रिक्रमेंड नहीं करता हूँ बात ही बूजाओ वो काफी स्मीध यहां पर वो करता तो यह भी चीज ना पको यहां-स फिर आप सकते हो और आपको यहां पर करना है यहां पर employer में screen record का ibook और कर सकते हो लेकिन ग्सेंट 2000 इस सही से बिक नहीं करता है थोड़ा सा बग इसके अंदर देखने को मलता है जब आप screen recording on करो तो यह चीज यहाँ पर थोड़ी सी आपको face करनी पड़ सकती है जब आप screen recording यहाँ पर करते हो तो see अगर आप यहाँ पर screen recording इस तरीके से on करते हो तो आपका यहाँ पर device इस reboot करना पड़ेगा तभी आपका यहाँ पर work करेगा तो इस तरीके से थोड़ा सा एक bug मलता है अगर मैं कहूंगा screen recording करना चाहते हो तो इसके लिए इसका stock वाला तो बिल्कुल use मत करना तो यह एक थोड़ा सा bug आपको इसके अंदर देखने को मलता है वोल्टी भी इसके अंदर वर्क करता हो आपको मलता है तो यह सुन सकते है उसके ringtones तो काफी अलग अलग तरीके कि आपको यहाँ पर ringtones भी इसके अंदर देखने को मलती है तून्स भी जो कि बहुत यह अच्छे option देखने को मल जाता है अब यहाँ पर बत करने main headline की जो की है इसकी settings तो बहुत सारे customization इसके अंदर मिलते हैं जैसे कि status bar icon और clock style left right hidden differentiation और network setting 4G icon वगएरा आप यहाँ पर कर सकते हो आइकन आप battery style जो चेंज करना चाहो सब चीज कर सकते हो तो एक और option मल जाता है उसके लावा quick setting में rows वगएरा column change करने का option मलता है जैसे कि अभी 4 rows है तो आप 4 लगा सकते हो तो अपनी इसाफ से change कर सकते हो तीन बाई 4 कर सकते हो तो जितनी आपको चाहिए आप उस इसाफ से अपने इसाफ से कस्टमाइज भी कर सकते हो तो सारे option आपको मलते हैं इवन landscape में भी change करने का option मल जाता है बैटरी परसेंटेज, clock वगारा शो करने का उसके लावा lock screen में भी आपको यहाँ पर media cover change करने का option मलता है और यहाँ पर आप tap to sleep of fingerprint authentication में vibration का भी option आपको मलता है जो कि एक ठीक ठाक option यहाँ पर रहता है उसके लावा stock navigation का भी option मल जाता है जैसे कि आप देख सकते हो मैं आप Android की वाला navigation यूज़ कर रहा हूँ तो इसमें भी कोई दिकताना ही आती है और भी कुछ यहाँ पर आपको option मलते हैं जैसे ambient display, animation वगेरा भी आप यहाँ पर अपने इसाप से पूरे set कर सकते हो तो customization आपको कोई दिकत नहीं आएगा अगर आपको customization चाहिए जो कि बहुत ही अच्छे से इसके अंदर मलता है sound वगेरा में भी charging sound में भी आप यहाँ पर अलग तरीके से लगा सकते हो बंद कर सकते हो तो बहुत सारे option मलते हैं miscellaneous में show gaming info साथी साथ gaming mode का भी option मलता है जिसको आप activate कर सकते हो और swipe to screenshot वगेरा पॉकेट डेसक्शन सब इसके अंदर supported रहता है overall देखा जाए यार तो मैं जब first में redmi note 7 let's make cake जो है उन्होंने यह बनाए थी रोम तो यह रोम redmi note 7 के लिए support वो लेके आए थे और काफी ज़ादा अच्छा यह developer ने करा था काम और starting से अभी तक बहुत ही अच्छा यहाँ पर काम आपको इसके अंदर देखने को मल जाएगा क्योंकि काफी smooth और काफी अच्छी रोम यहाँ पर देखने को मलती है जैसे कि मैंने आपको PUBG के बारे में बताया तो PUBG यहाँ पर आपको PUBG HD में देखने को मलता है और काफी super smooth देखने को मलता है heating issue भी कुछ नहीं है इसके अंदर battery backup भी काफी ज़ादा अच्छा देखने को मलता है आपको इसके साथ यार Google Camera आप अलग से इंस्टॉल कर सकते हो तो Camera 2 API आपको अनेबल मिलता ही मिलता है उसे के लबाद G Apps भी आपको यहाँ पर फ्लेश करना होगा उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूँगा तो G Apps फ्लेश करना मत भूना अगर आप इसको डालना चाहरे हो तो Settings में आपको दिखा दूँ Graphics में देख सकते हो HD High में चलता है काफी Smooth gameplay इसके अंदर देखने को मलता है यह चीज आप नो डाउट बहुत ही अच्छे लगेगा लोगों को जो कि इसकी काफी अच्छी बात यहां पर मुझे लगी है कभी साथ साथ घंटे का आपको इसली मिल जाएगा Gaming performance भी काफी अच्छी इसके अंदर देखने को मिल जाएगी और बग्स भी काफी कम देखने को मिलते हैं तो फिलाल तो इस वीडियो में इतना ही मिलता हूँ आपको एक और नी वीडियो में अगर आपने